नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक हेल्थ वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Iron deficiency anemia के बारे में। अगर आपको Iron deficiency anemia है, डॉक्टर ने कहा है कि आपको Iron deficiency anemia है या हो सकता है, उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, Iron deficiency anemia क्यों होता है, Iron deficiency anemia को ठीक करने के लिए कौन सी खाना आपको खाना चाहिए, ये सारे क्वेश्चन के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेगा, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। चलिए, पहली बात तो है कि Iron deficiency anemia होता क्या चीज़ है। अब देखो, एनीमिया जो टर्म है, ये टर्म तब यूज किया जाता है जब शरीर में ब्लड सेल, जैसे कि रेड ब्लड सेल हो गया, लाल रंग का जो सेल होता है ब्लड का, वो बॉडी में अमाउंट उसका कम हो जाना। अब शरीर में जो लाल रंग की सेल है ब्लड का, जिसको हम रेड ब्लड सेल बोलते हैं, आरबीसी, उसके अंदर हीमोग्लोबिन होता है, वो हीमोग्लोबिन के वजह से उसका कलर लाल होता है। अभी हीमोग्लोबिन का काम क्या होता है, हीमोग्लोबिन बॉडी में ऑक्सीजन के साथ बाइंड करता है। मानो कि ऐसे हम जब सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन अंदर गया, अब ऑक्सीजन को बाइंड करना होता है एक प्रोटीन से। हीमोग्लोबिन एक ऐसा प्रोटीन है जो ऑक्सीजन के साथ बाइंड करता है और हीमोग्लोबिन रहता है रेड ब्लड सेल में। अब रेड ब्लड सेल जितना होगा बॉडी में उतना ही हीमोग्लोबिन होगा, और उतना हीमोग्लोबिन मतलब उतना वो ऑक्सीजन से बाइंड करेगा। बेसिकली यही बात होता है। तो मोटा मोटा सा खा लिए कि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन को कैरी करता है ब्लड में, तो हीमोग्लोबिन को कहा जाता है ऑक्सीजन कैरियर। अब बॉडी में अगर किसी का हीमोग्लोबिन नॉर्मल जितने हीमोग्लोबिन रहना चाहिए उससे कम हो जाता है। देखो नॉर्मल हीमोग्लोबिन तो फोर्टीन, चौदह से पंद्रह इसके आसपास आ, कहा जाता है जो वैल्यू है यूनिट में। अब वो जो हीमोग्लोबिन नॉर्मली होना चाहिए, जो पुरुषों में थोड़ा ज़्यादा, महिला में थोड़ा कम ही होता है, मगर फिर भी अगर वो कम हो जाए, मतलब कितना कम हो जाए, मानो नौ आठ उससे भी नीचे नीचे हो जाए हीमोग्लोबिन बॉडी में, तब जाके दिक्कत ही होती है। क्योंकि हीमोग्लोबिन उतना कम होने का मतलब होता है कि हीमोग्लोबिन यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ बाइंड नहीं करेगा। तो कम हीमोग्लोबिन मतलब कम ऑक्सीजन के साथ बाइंड करना, और ऑक्सीजन अगर कम बाइंड करेगा तो बॉडी के अलग अलग हिस्सों में ऑक्सीजन कम पहुंचेगा। तो वो जगह अलग अलग जगह, वो ब्रेन हो सकता है, बॉडी के अलग अलग मसल्स हो सकते हैं, वहाँ पर ऑक्सीजन नहीं मिलेगा। तो ब्रेन को अगर ऑक्सीजन ना मिलता है, बॉडी के मसल्स को अगर ऑक्सीजन ना मिलेगा तो ठीक से वो काम नहीं करेगा। तो इसी के कारण फैटीग आता है, मतलब बहुत टायर्डनेस होता है, आपको ऐसा लगता है बहुत थकान महसूस होता है। उसके साथ साथ हार्ट में भी दर्द होता है, हार्ट पेन एक रहता है, क्योंकि हार्ट बहुत ज़्यादा ब्लड पंप करने की कोशिश करता है कि ताकि ब्लड पंप करके शरीर की सेल्स, अलग अलग जगह की जो सेल्स है वहाँ पे ऑक्सीजन पहुँचाया जाए, मगर हार्ट को तो नहीं पता कि हीमोग्लोबिन ही कम है तो कैसे होगा। तो इसलिए उसके कारण एक दर्द सा भी हो सकता है चेस्ट में, चेस्ट एक पेन भी हो सकता है। तो ये सारे symptoms हो जाते हैं हीमोग्लोबिन कम होने की वजह से जो एनीमिया होता है। तो इसको हम बोलते हैं आयरन। अब देखो हीमोग्लोबिन बॉडी में कम होना और इसके साथ Iron deficiency anemia का क्या संबंध है। हीमोग्लोबिन कम तभी होता है, मतलब आयरन अगर बॉडी में कम होता है तो हीमोग्लोबिन प्रोड्यूस कम होगा। हीमोग्लोबिन एक ऐसा प्रोटीन है जिसके स्ट्रक्चर बिल्ड होने के लिए आयरन चाहिए, ठीक है, और आयरन जो सेंटर पे मौजूद होता है और बाकी के स्ट्रक्चर हीमोग्लोबिन फॉर्म होता है। अब हीमोग्लोबिन एक ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म करता है जिससे कि एक हीमोग्लोबिन एट ए टाइम चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के साथ बाइंड करता है।
तो चार ऑक्सीजन एक हीमोग्लोबिन के साथ बाइंड होता है, इतना एफिशिएंट है हीमोग्लोबिन। मगर हीमोग्लोबिन अगर आयरन ही ना हो तो हीमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर फॉर्म नहीं होगा। तो अगर शरीर में आयरन की कमियां हो, डेफिशिएंसी हो, तो उसके वजह से हीमोग्लोबिन कम होगा, उसके वजह से रेड ब्लड सेल कम होगा, उसके वजह से एनीमिया होगा। उस एनीमिया को हम Iron deficiency anemia कहते हैं। क्लियर? इसको Iron deficiency anemia कहते हैं। अब देखो Iron deficiency anemia अगर होता है तो उसमें क्या सिम्टम आएगा। Iron deficiency anemia का सिम्टम जैसे कि हर एक एनीमिया के लिए होता है, बाहर से अगर आप देखोगे तो पीलापन, मतलब पीला नहीं, मतलब बॉडी के जो रंग होता है ना, रेड कलर होता है। पर्टिकुलरली मैं अगर आपको दिखाऊं, ये देखिए यहाँ पर रेड कलर है, ठीक है, ये रेड कलर ये ये बहुत ही वाइट कलर होने लगता है। ये उंगली अगर आप सामने से देखोगे, देखो ये प्रेस करने से लाल हो रहा है ना, मतलब ब्लड है अंदर, तो ये बहुत ही कम लाल होगा। तो बॉडी में एक फे मतलब फीका सा वाइट फीका सा एक कलर जैसा आ जाएगा, जिसको पेलनेस बोलते हैं। तो ये पेल हो जाना बॉडी, ये एक सिम्टम होता है। उसके साथ साथ क्या होगा, उसके साथ साथ आपको बहुत टायर्डनेस महसूस होगा, आप थोड़ा बहुत काम करोगे थकान महसूस होगा, क्योंकि बॉडी में ऑक्सीजन सेल में रीच नहीं हो पा रहा है। उसके साथ साथ ब्रेन में ऑक्सीजन ठीक ना रीच होने पर आपको कैसे लगेगा, आपको धीरे धीरे से चक्कर जैसा आने लगेगा। आप थोड़ा काम कर लोगे, थोड़ा सीढ़ी से ऊपर नीचे करोगे तो आपको चक्कर जैसा आने लगेगा, अंधेरा सा आँख के सामने आने लगेगा, आप कैसे करोगे मैं बैठ जाऊं, तो ये सारे symptoms आएंगे। उसके साथ साथ अगर हार्ट ज़्यादा से पंप कर रहा है ब्लड को, इसके वजह से हार्ट में भी दर्द होने लगेगा, चेस्ट में आपका पेन होने लगेगा। ये सारे चीज़ को आप एक साथ मिलाएंगे कि हाँ बॉडी में ब्लड कम होने की जो बाहर से दिखने वाली symptoms, उसके साथ साथ ब्रेन रिलेटेड सिम्टम और हार्ट रिलेटेड सिम्टम को कंबाइन करेंगे और टायर्डनेस को कंबाइन करेंगे, तो हमें पता चलेगा कि हाँ इस इंसान के शरीर में आयरन डिफिशियंसी मतलब एनीमिया है। एनीमिया का ओवरऑल symptoms ये सारे हैं, मगर Iron deficiency कैसे पता चलेगा? तो कैसे आपको पता चलेगा कि आपके शरीर में आयरन की कमी की वजह से एनीमिया हुआ है? क्योंकि एनीमिया के अलग अलग प्रकार होते हैं। तो Iron deficiency anemia को पता करने के लिए आपको जो करना है, सिंपल सा ब्लड टेस्ट करना होता है, जिसको हम आयरन प्रोफाइल बोलते हैं। उसमें क्या देखा जाता है, टोटल रेड ब्लड सेल की काउंट देखा जाता है, टोटल आरबीसी कितना है ब्लड में। ये भी देखा जाता है कि इसमें शरीर में टोटल आयरन बाइंडिंग एफिशिएंसी और टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी, उसको चेक किया जाता है। और ब्लड में एक प्रोटीन रहता है जिसको बोला जाता है ट्रांसफेरिन। वो ट्रांसफेरिन प्रोटीन भी आयरन को बाइंड करता है। मतलब जब हम खाना खा, आयरन कहाँ से मिलता है हमें? हम जो खाना खाते हैं उससे आयरन मिलता है, उसी के अंदर आयरन रहता है। तो जब खाना खा लेते हैं, उसको एब्जॉर्ब करते हैं, आयरन शरीर के अंदर जाता है। तो शरीर के अंदर जाने के बाद उस आयरन बाइंड करना पड़ता है एक प्रोटीन से, उसका नाम है ट्रांसफेरिन प्रोटीन। वो ट्रांसफेरिन प्रोटीन शरीर में ठीक अमाउंट में होना ज़रूरी है, तभी तो खाने से आता हुआ आयरन जो है बॉडी रख पाएगा, अदरवाइज वो शरीर से बाहर निकल जाएगा। तो ये ट्रांसफेरिन कितना बॉडी में है, ब्लड में है, वो भी चेक किया जाता है। ये आयरन प्रोफाइल से। तो आयरन प्रोफाइल आपको करना है, ज़्यादा खर्चा नहीं आता आयरन प्रोफाइल करने में। ये नॉर्मली अलग अलग जगह में अलग अलग रेट है, दो ढाई सौ से लेकर सात सौ साढ़े सात सौ रुपये तक का मैक्सिमम होता है। ये टोटल आपको चेक करके बता दिया जाएगा कि आपके बॉडी में iron deficiency के कारण anemia हो रहा है या नहीं। ये टेस्ट बिल्कुल करवाएं, उसके बाद ही आप जाके इसको फिर treatment की प्रोसेस में देखें। तो अभी बात करते हैं कि iron deficiency anemia का treatment क्या है। देखो, iron deficiency तो anemia का कारण है आयरन का शरीर में कमी। तो आयरन कहाँ से मिलेगा? आयरन खाने से मिलता है। कौन सी खाने से आयरन मिलता है हमें? आयरन रिच फूड होता है, ग्रीन, डार्क ग्रीन कलर का वेजिटेबल, जितना साग होता है ना डार्क ग्रीन कलर का, सारे के सारे में रिच होता है आयरन, तो सारे वेजिटेबल्स में मिलेगा आपको। मिलेगा ड्राई फ्रूट्स में मिलेगा, जो ड्राई फ्रूट्स हम होते हैं, आमंड होता है, नट्स होता है ना, उसमें सारे में मिलेगा, पीस में मिलेगा, ठीक है। सो ये सारे चीज़ में बहुत आयरन रहता है। वो सारे चीज़ अगर आप खाओगे उसके साथ, उसके साथ और एक ये हो गया वेज चीज़ में हो गया, वो नॉन वेज में आ जाते हैं तो उसमें कोई भी सी फूड जैसे कि मछली हो गई, उसमें बहुत आयरन रहता है। उसके साथ साथ किसमें पोल्ट्री जो होता है, मतलब चिकन में रहता है, अंडे में रहता है, और आयरन इसमें दूध में भी रहता है, मिल्क में भी रहता है। तो ये सारे के सारे कंपोनेंट में आयरन रहता है। आप खाने के साथ ये चीज़ें लो तो आयरन शरीर में ज़्यादा आएगा। अब देखो, एक चीज़ ध्यान में रखना, सारे चीज़ को आपको समझना है। मेरे वीडियो में मैं आपको चीज़ों को समझाता हूँ, क्योंकि treatment तो डॉक्टर करेंगे, प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन वो देंगे, मैं आपको समझाऊंगा कि आपको क्या करना है। आपको ये चीज़ करना है कि अगर iron deficiency वजह से anemia होता है आप में, तो आप ये खाना खा रहे हो, आयरन खा रहे हो, ठीक है, अच्छी बात है, आप आयरन ज़्यादा खा रहे हो। आपको ये देखना है कि बॉडी में ट्रांसफेरिन ठीक है या नहीं। आपके बॉडी में अगर ट्रांसफेरिन की मात्रा भी कम हो तो ज़्यादा आयरन खाने पर भी कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वो आयरन शरीर में जाएगा मगर वो बाइंड नहीं करेगा। किसके साथ बाइंड करेगा? ट्रांसफेरिन नहीं है। तो अगर ट्रांसफेरिन डेफिशिएंसी के कारण हो रहा है तो उसको ठीक करना जरूरी है, उस हिसाब से treatment चाहिए, है ना। तो इसके कारण लोग बोलते हैं कि iron deficiency anemia है, मुझे आयरन सप्लीमेंट दे दिया डॉक्टर ने, मैं खा ले रहा हूँ, फिर ठीक नहीं हो रहा हूँ। क्योंकि आपको जड़ तक जाना है कि क्यों हो रहा है आपका, आपको खुद को जानना है। और अगर ऐसा भी होता है, कुछ कुछ बीमारी होता है जैसे कि इंटेस्टाइन, जहाँ पे खाना एब्जॉर्ब होता है ना, सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में, तो खाने के बाद वहाँ पर जाता है और सारे खाने के कंपोनेंट सब टुकड़ा टुकड़ा होकर ब्रेक डाउन होकर एब्जॉर्ब होता है। तो टुकड़े टुकड़े होने के बाद वो ब्रेक डाउन होकर एब्जॉर्ब होने के टाइम पे सारे चीज़, प्रोटीन हो, फैट हो, सब कुछ वहाँ से एब्जॉर्ब होता है। तो वहाँ पे जब ये आयरन एब्जॉर्ब होता है तो एब्जॉर्प्शन भी ठीक होना चाहिए। कुछ कुछ लोगों में बीमारी रहते हैं जहाँ पर ये एब्जॉर्प्शन ठीक से नहीं होता है, जो कि डाइजेशन की बीमारी होती है, जैसे कि बोला जाता है सीलिएक डिजीज। सीलिएक डिजीज एक ऐसा बीमारी है जहां पे एक इंसान की खाना खाने के बाद, डाइजेशन होने के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में एब्जॉर्प्शन कम होने लगता है। तो उनमें अगर आयरन ज़्यादा भी ले ले, ज़्यादा मात्रा में ग्रीन वेजिटेबल खा रहे हैं, सब आयरन रिच फूड खा रहे हैं, फिर भी शरीर में नहीं जा रहा है।
तो उनमें अलग प्रोसेस में treatment करना है। अगर आपका ट्रांसफेरिन ठीक है, एब्जॉर्प्शन आयरन के शरीर में ठीक ठाक है, तो आप आयरन रिच फूड खाओ, आपके तुरंत आप देखोगे कि within two to three months अगर आपका आठ नौ दस के करीब हीमोग्लोबिन था तो वो बारह तेरह चौदह हो जाएगा सिर्फ खाने से ही। मेडिसिन लेना पड़ता है, कुछ सप्लीमेंट, आयरन सप्लीमेंट दिया जाता है, वो लेना होता है, उसके साथ साथ हो जाएगा। और एक चीज़ ध्यान रखना, जब आप इस treatment में हो, बॉडी में आयरन को एब्जॉर्ब करने के लिए एक एक्सेसरी विटामिन चाहिए होता है जो आयरन एब्जॉर्प्शन में मदद करता है, उसको कहा जाता है vitamin C. Vitamin C body में ठीक मात्रा में है तो आयरन भी ज़्यादा एब्जॉर्ब होगा। और विटामिन सी कहाँ से मिलता है हमें? कोई भी खट्टा जो फ्रूट्स होता है generally most of the time, तो उसमें मिलता है, जिसको हम साइट्रस फ्रूट बोलते हैं, जो कि नींबू हो गया, किसी प्रकार के नींबू हो गया, उसमें मिलता है, टोमेटो में मिलता है, ठीक है, उसके साथ ब्रोकली वगैरह इसमें मिलता है। तो ये विटामिन सी खाना, उसके साथ ज़्यादा मात्रा में आयरन रिच खाना खाना आपको खाना है, बस इससे ही आपका आयरन ठीक हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अगर आप में एब्जॉर्प्शन आयरन ठीक हो रहा है, ट्रांसफेरिन ठीक है, तो इसके कारण इसके लिए आपको आयरन प्रोफाइल देखना इंपॉर्टेंट होता है। और अगर एब्जॉर्प्शन में ही गड़बड़ है तो आयरन ज़्यादा लेने में भी फायदा नहीं होगा, तब अलग treatment का प्रोसेस है, वो कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, वो चीज़ आपको डॉक्टर बताएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना। तो अगर Iron deficiency है, अगर ट्रांसफेरिन ठीक है, एब्जॉर्प्शन ठीक हो रहा है, तो आप आयरन रिच खाना खाएं, आप आयरन सप्लीमेंट दें, विटामिन सी की सप्लीमेंट ले, आपकी जो बॉडी में हीमोग्लोबिन की कमी वो दो तीन महीने में ठीक हो जाता है। और ये चीज़ ध्यान में रखना है कि Iron deficiency के कारण ही anemia है, क्योंकि anemia बहुत सारे कारण में हो सकता है। anemia हो सकता है कि किसी इंसान को ब्लड लॉस हो रहा है इंटरनली, पता नहीं चल रहा है, इंटेस्टाइन में कहीं पे अल्सर है, कहीं पे कुछ ऐसे घाव है जहाँ से ब्लड निकल रहा है, लोगों को पता नहीं चलता। तो अगर उस कारण होता है तो ठीक नहीं होगा, अगर Iron deficiency के कारण होता है तो इससे ठीक हो जाएगा। तो ये बात होता है Iron deficiency anemia के बारे में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, फैमिली मेंबर्स के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.